आज हम बना रहे हैं पालक कोस्ते बहुत इजी रेसिपी से और बहुत जल्दी बनने वाली रेसिपी से जो शादियों में हम बहुत अच्छा लगता गाने में उस रेस्टोरेंट स्टाइल हम बना के दिखा रहे हैं बढ़े हैं तो चार लेली जियेगा चार बाइल करके ठीकर डाली हैं यह करीब 200 ग्राम अपनीर लेलिया है इसको भी मैंने गीया कस कर लिया है सबसे पहले स्वाजनुसा नमक डालेंगे इसके इंदर, मैं एक चमस से थोड़ा से ज्यादा डाल रहे हैं, जितनी क्वांटिटी आपकी आप उसके अकोडिंग डाल सकते हैं, दनिया पाउडर, एक टेबल स्पून, रेड चिली पाउडर, हाफ टेबल स्पून, पिंच ओ फ हाफ टेबल स्पून जिंजर, थोड़ा सा हरा धनिया, थोड़ा सा यह पालक है, बहुत बारीक धो के अच्छे से काट लिया है, छोटा-छोटा, इसको भी मैं डाल दूँगी, अब इसका अच्छे से बिक्स करते हुए, एक डो तयार कर लेते हैं, यह मैंने मिक्स कर लिया अब इसके अंदर बेसन डाल देती हूँ, तीन से चाट, इसको भी मिक्स कर लिया है, अब हाथ में ओल लगाते हाथ को थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे, इस तरीके से करते हुए, इसके कौफते बना लेते हैं, जिस भी साइस के आपने बनाने हैं, जिस भी शेप के आप बना चा लेते हैं, आप सीलेंडिकल भी बना सकते हैं, तरीके से करते हुए, लेते हैं, करीब 16 बनके राड़े हूं, शोला सत्रा ही बनेगे, थोड़ा बढ़ा हो सकता आप अपने अकोर्डिंग कर लीजेगा और जितने कॉंटिटी आपको चाहिए आप उतना ही लेकर बनाईएगा अब ओइल चेक कर लेते हैं ओइल भी रेडी हो गया है सेम्टू मीडियम गैस के ओपर हम इसको तलेंगे थोड़ा ओईल उपर डाल देंगे इस तरीके से करते हुए पून की हल्प से इसको भी हाथ गिलाएंगे नहीं बिलकुल इस तरीके से करते हुए एक साइट से सीम्टू मीडियम गैस पर सेखेंगे साथ साथ हम अपना ग्रेवी तयार कर लेते हैं जितने यह तयार हो रहे हैं जिस भी ओस आटा चाहते हैं इसको गयसे को टाहिए पाहले गरम कर लेते हैं चैथ करते हैं गरम हो हो गया थो इसमें जीरा डालेंगे जीरा क्रेकल हो गया 2-3 लाल मिड्ग 5-6 काली मिर्च के दाने, 2-3 लॉंग, 2 मोटी लाई की, 2-3 पत्ते करी पत्ते के, बहुत छोटे डाले हैं, बड़े हो तो एकी जाल लीजिगा, मसाले बिंगे हैं, गैस को सिम रखेंगे, नहीं तो मसाले एक दों उचतेंगे, लस्तन डाल दिया, मैंने गार्लिक, एक टेबलिश्पून जिंजर, एक टेबलिश्पून, इसको भीरे से लाते हुए, पलट लेंगे, रूखो, चोप किया हुए, प्यास दालेंगे, दो प्य मैं पाइनली छोप दे, ब्राउन कर लेते हैं, बहुत ज्यादा ब्राउन नहीं, लेकिन हम ब्राउन होने चाहिए, इस स्टेज तक हम इसको बूलेंगे, दो से तीन मिनट लगेंगे, ब्राउन हो चिक है, अब इनको निकाल लेते, इसी तरीके से करते हुए, और भी तयार जिटने देर में ग्रेवी तैयार होगी ते इसके अंदर कस्तूरी मेत्री डालेंगे एक टमत क्रश्च करते हुए डालेंगे एक टेबल स्पून दर करते सूखा दर्या इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे पहले एक तीस सकीन करीब इसको चलाते वह ब्यूलेंगे दोनों मसा जालों को यह देखते हैं करीक 30 सचिंड चलाते हो इसको भून लिया है कस्तुरी मेती और धनिय को इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा खुश्बू बहुत अच्छी आरी है स्टेंपे किचन में अभी आगे के वसाले डालते हैं रींत रोमिटा कमपेवल चश्मीडी लाल मिट्क 1715 में जीरा पवावडर 519 पिंच ओं फालदी सीङत अब दो ठाल ठीवावडर में 25 criar किचन किंग यो अगर आप क्वावम ना चाहते हैं थोकुए घिंच इक किचन पाउडर कशर चीर सुआप 10 साथ Arctic्बड्यूमें के ए ख चलाते हुए virtue ऐसे saja, मैं थोड़ा पानी डाल दिया है, एक चमाची डाला है, लिए और है। इसे को कि कण्यूचति पूल एक मिननेट 30 सकिन के लिए और भून लेती हूँ पाइनली चुप टमाटट डाल दिये मैंने तीन टमाटट डाल दिये बहुत बारीक काट लिये थे इनको भी मैंने इसको भी जादा चमच नहीं लगाएंगे अभी इसके अंदर हम तादना सारा नमक डालेंगे मैं एक चमच डाल द रही हूं क्योंकि हमने कॉफ्तों में भी जाला हुआ है जाधा ना हो जा इसलिए और इसको ढख देते हैं करीब एक मिनट के लिए फिर हम चैक करेंगे यह हमारे सारे कॉफ्ते बनके रैडी हो गया है अब हम टमाटर भी चैक कर लेके तो माटर भी हो चुके है तरिक्टे से करते हुए फोड़ा सा अच्छे से मिक् अब इसके अंदर थोड़ी सी फ्रेश मलाई भर की वह डाल देंगे इस श्पेस के ऊपर में करीग दो प्री स्पून डाल रही हो आप चाहें तो अगर मलाई नहीं आपके पास फ्रेश तो आप इसकी जगे आप क्रीम भी यूज कर सकते हैं पर क्रीम का यूज अभी नहीं मैं आपको बताऊंगे आगे कहीं आगे करना होगा इसके लिए पूरी रेसिपी देखिएगा इस तरीके से करते हुँआ अच्छे से हम मलाई को भी भून लेंगे इसको पालक मैंने पीस लिया था करीप मैंने 1-1-2 kg पालक लिया था जिसको मैंने अच्छे से ब्लांच करक वहत ये जाइंगे और एक बOneE date चलाते हु अच्छे से लगेंगे मेरे बाइस जार में भी लगा रहे गया था उपी थोड़ा सा पानिदाल के वह भी मेंदाल रहे हूं इसको भी मिक्स कर लेते हैं और गैस को थोड़ा सा मीडियम खरके इसको एकप्वाइल देला ले ते यह ज्याद़ा नहीं करीं अब इसे चाला हुआ अगर 03,600 उ६ा के चलाश्च के इसके अंदर मलाय और ढाल दूंगी इस तरीक आरंड शैटे से नहीं डालना जा तो मिर्भी डाल सकते हैं इस और tulisorm ब्लाना प्रीम ऑङर जाले खिर से 4 चलाते हुआ हूं तो रिषी बहुते एक तरीका यह है कि कौक्स्ते आप साथ साज डालके इसको बहुत लाइथ से आप इसको भी हिला सकते हैं वेधे इस हम्हा सकते हैं कि कौस्ते डाल करिखे आपने ए can beระएं Nicholas ऑन टे आप तर्प लगे जो आपको ठीक लगे उस तरीके से आप कर सकते हैं यह देखिए बहुत हलके हाथों से ही लाना है क्योंकि बहुत सॉफ्ट है अब इसके उपर कुछ अध्रक के जूलियर्ट्स डाल देंगे हरी मिल्ट डाल देंगे लंबी स्प्लेट करके इस तरीके से करते हुगा मेरी पालक के कौफते की ग्रेवी को सबजी रेस्टोरेंट स्टाइल बिल्कुल रेडी है इसको आप बनाएगा अब हम सर्व कर लेते हैं मेरी पालक के कौफते स्पैनिज के कौफते रेडी है रेस्टोरेंट स्टाइल जो शादियों में बहुत टेस्टी बनते हैं जो हम ल करिएगा और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा